Welcome to food in kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे कमाल के kitchen tips जो शायद आपको नहीं पता होंगे। इन टिप्स का यूज़ करके आप अपने किचन के कामों को बहुत ही आसान कर सकते हैं, स्मार्टली काम कर सकते हैं। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही काम की वीडियो होने वाली है, आप इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। इनमें से अगर कोई एक भी टिप आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें फूड इन किचन को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाले सभी वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। हमारी सबसे पहली टिप है टमाटर को लेकर। जब हम टमाटर लाते हैं तो वो कितने लाल लाल और कितने अच्छे देखने में होते हैं और बहुत ही ताज़े टमाटर होते हैं, लेकिन दो से तीन दिन में ये टमाटर धीरे धीरे गलने लगते हैं और ख़राब हो जाते हैं। और ख़ास तौर पर बारिश के मौसम में तो ये तीन से चार दिन में गल सड़ जाते हैं और बिल्कुल ही ख़राब हो जाते हैं। ये वीडियो आपकी बरसात के लिए स्पेशल है। सारे ही टिप्स मैं बरसात से रिलेटेड लेकर आई हूँ। टमाटर को हम गलने से किस तरह से बचाएँ, तो देखिए ये मैंने टमाटर लिए हैं और इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। टमाटर को पहले वॉश कर लीजिए और फिर आप क्या करें, इनको सुखा लें। सुखाने के बाद अब आप क्या करें, एक एक क्लिंग रैप लीजिए। ये क्लिंग रैप तो हर किसी के घर में होती ही है, इसके बहुत ही यूज़ हैं। अगर नहीं है तो आप इसको अपने घर ज़रूर रखें। तो ये देखिए इस तरह से हम क्लिंग रैप को रखेंगे और इसके ऊपर हम टमाटर रखेंगे। तो आप एक बार में दो से तीन टमाटर रख लीजिए और इनको आप क्लिंग रैप से रैप कर लीजिए। इस तरह से जब आप रैप करेंगे तो ये टमाटर काफ़ी टाइम तक सही रहेंगे, ख़राब नहीं होंगे। टमाटर गलते हैं हवा की वजह से, नमी की वजह से। तो जब हम इनको रैप कर लेंगे तो इनमें हवा और नमी नहीं जाती है, इससे ही ज़्यादा दिन तक सेफ़ रहते हैं। कम से कम ये टमाटर आपके एक हफ़्ता चलेंगे बरसात के मौसम में, और अगर बारिश का मौसम नहीं है तब तो ये पंद्रह दिन तक चल जाते हैं। तो इस तरह से आप टमाटरों को रैप कर लीजिए, ये ज़्यादा दिन तक चलेंगे। आप एक एक टमाटर को भी रख सकते हैं, दो को भी रख लीजिए, या फिर आप तीन तीन का बैच बना कर रख लीजिए। आई होप कि आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। चलते हैं अपनी अगली टिप की तरफ। तो ये देखिए हमारे अगली टिप है। तो ये देखिए हम जब ग्रॉसरी का सामान लाते हैं और उसे खोलते हैं पन्नी को, तो हम या तो इसका सामान डिब्बे में कर लेते हैं, लेकिन मैं क्या करती हूँ, सारा सामान जो भी बेसन, मैदा और ये ओट्स वगैरह होते हैं, ये चीज़ें थोड़ा कम यूज़ होती हैं, रोज़ रोज़ यूज़ नहीं होती हैं। तो बरसात के मौसम में तो बहुत जल्दी ही सामान ख़राब हो जाता है। तो मैं क्या करती हूँ, सारा सामान डिब्बे में नहीं रखती हूँ, मैं उठा के फ्रिज में रख देती हूँ। फ्रिज में रखने से ये ख़राब नहीं होते हैं, काफ़ी टाइम तक चलते हैं। इवन कि अगर साल भर भी रखे रहें तब भी ये ख़राब नहीं होते हैं। तो अब फ्रिज में हम इसको किस तरह से रखेंगे, ऊपर का ये जो खुल जाता है इसको बंद हम किस तरह से करेंगे, तो या तो आप इसको इस तरह से मोड़ लीजिए और इस तरह से आप इसके ऊपर एक रबड़ बैंड लगा लीजिए। लेकिन रबड़ बैंड लगाने से क्या होता है, कुछ ना कुछ मॉइस्चर हल्का फुल्का अंदर चला ही जाता है। इस तरह के क्लिप आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे। अब ये ऑफलाइन है या नहीं ये तो मुझे नहीं पता, मैंने इनको ऑनलाइन ही मंगाया है।
तो ये ज़्यादा महंगे भी नहीं होते हैं, पचास साठ रुपये में एक पैकेट आ जाता है जिसमें बारह पीस निकलते हैं और ये तीन साइज़ के होते हैं, छोटे बड़े। तो इस तरह से आप ये ले लीजिए, क्लिप मंगा लीजिए। तो ये क्लिप आप इनके मुंह पर जो खुला हुआ हिस्सा है इस पर आप लगा दीजिए। तो ये क्लिप बहुत ही अच्छे होते हैं। एक तो ये अच्छे से टाइट हो जाते हैं, इनके अंदर एयर भी नहीं जाती है और इनको रखना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। अब आप इस तरह से उठाएं और डायरेक्टली ही फ्रिज में रख दें, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और इन क्लिप से बिल्कुल भी आपका जो बेसन या मैदा है बाहर नहीं आएगा। तो ये टिप भी आपके काम की होगी। अगर ये टिप आपको अच्छी लगी तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। तो देखिए हरी मिर्चें हैं। हरी मिर्चें भी हमारी बरसात के मौसम में बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती हैं। इनको हम किस तरह से बचाएं, इनको स्टोर हम किस तरह से करें। तो देखिए मैंने मिर्चों को अच्छी तरह से धो लिया है, वॉश कर लिया है और इनको मैंने अच्छे से सुखा भी लिया है। अब हम क्या करेंगे, मिर्च का जो ऊपर का डंठल होता है इसको हम तोड़ देंगे। सबसे पहले डंठल ही ख़राब होता है जिसकी वजह से मिर्च भी ख़राब हो जाती है। तो इसके डंठल को हम तोड़ देंगे और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना ऊपर से गल गया है। तो ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये ऊपर से कितना ख़राब हो गया है, जबकि मिर्च बिल्कुल अभी फ्रेश है, सही है। इसके डंठल को अगर आप हटा देंगे तो इनकी सेल्फ लाइफ बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये देखिए यहाँ पर एक मिर्च मैं आपको दिखाऊँ, ये ख़राब है, इसको हम स्टोर नहीं करेंगे, इसको आप अलग रख लीजिए और इसका यूज़ जल्दी कर लीजिएगा। तो देखिए मैं सारे ही डंठल हटा लूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे ही डंठल हटा लिए हैं और मिर्चें हमारी अच्छे से सूखी हुई हैं। मिर्चों को अच्छे से सुखा लीजिए, इनमें मॉइस्चर बिल्कुल भी ना रहे। और अब हम लेंगे एक कंटेनर और इसमें हम नीचे की तरफ रख देंगे एक टिश्यू पेपर। इसमें हम मिर्चों को रख देंगे। टिश्यू पेपर रखने से होता यह है कि जो भी इसके अंदर मॉइस्चर आएगा वो सारा टिश्यू पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। इसके ऊपर से भी हम एक टिश्यू पेपर लगा लेंगे। इस तरह से एक पेपर लेंगे, उसको फोल्ड करके हम इसमें लगा देंगे। तो ऊपर से भी एक लगा दीजिए और नीचे से भी लगा दीजिए। और इसको अब आप कैप लगा दीजिए और इसको आप फ्रिज में रख लीजिए। अब ये आपकी मिर्चें हफ्ते भर ख़राब नहीं होंगी। और बीच बीच में जब देखें कि टिश्यू पेपर गीला हो रहा है तब आप इसको बदल दीजिए। टिश्यू पेपर अगर आपके घर नहीं है तब आप न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर न्यूज़पेपर का यूज़ करें तो मिर्चों को दोबारा से वॉश ज़रूर करें। तो आई होप कि आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। हमारी अगली टिप है सेब को लेकर। तो आज हम आपको दिखाएंगे सेब के सीड हटाने का एक नया तरीका और बहुत ही ज़बरदस्त तरीका। ये देखिए सेब को पहले वॉश कर लीजिए और उसको सुखा लीजिए। अब हम क्या करेंगे, तो हम जब सेब को कट करते हैं तो हम उसको चाकू से कट करते हैं और फिर उसके सीड निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और सेब की शेप भी ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल नया तरीका। तो ये देखिए हम लेंगे इस तरह से पीलर, और ये पीलर तो हर किसी के घर में होता ही है। तो हम इस पीलर को सेब के ऊपर इस तरह से रखेंगे। तो इस पीलर को हम इस तरह से सेब के अंदर डालेंगे और इसको अंदर की तरफ प्रेस करते जाएंगे और घुमाते जाएंगे। इस तरह से हम इसके सारे ही सीड एक बार में निकाल लेंगे।
ये देखिए सारे सीड निकल गए हैं और सेब अंदर से बिल्कुल क्लीन हो गया है। और ये देखिए नीचे की साइड पर थोड़ा सा रह गया है, इसको भी हम हटा लेंगे। तो ये देखिए सेब कितने अच्छे से क्लीन हुआ है, सीड सारे ही निकल गए हैं, एक बार में सारे सीड निकल गए। और अब देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितना ईजी हो गया है इसको कट करना। और ये देखिए इसको हम कट कर लेंगे। सेब जब हम कट करते हैं तो एक दो मिनट में वो काले पड़ने लगते हैं। तो सेब काले ना पड़े इसके लिए हम क्या करेंगे, नींबू लेंगे और नींबू की हम एक दो ड्रॉप इसके ऊपर डाल देंगे और एक दो चुटकी हम काला नमक इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। अच्छी तरह से हम इसको मिला लेंगे। इससे आपका सेब काला भी नहीं पड़ेगा और खाने में इसका जायका भी बढ़ जाता है। तो आई होप कि आपको ये टिप भी अच्छी लगी होगी। हमारी अगली टिप है आलूओं को लेकर। कभी-कभी जब हम आलूओं का भरता बनाते हैं या हम उनको कचौड़ी में भरने के लिए उनको मैश करते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आलू ज़्यादा उबल जाते हैं और वो गीले हो जाते हैं, या फिर आलू ही मार्केट से कुछ इस तरह के आते हैं कि वो पानी छोड़ते हैं और वो गीले हो जाते हैं। तो कभी अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप टेंशन ना लें। आप क्या करें, आप लें ये पोहा, ये देखिए, इसको अब आप मिक्सी के जार में डालकर इसका एक पाउडर बना लें। तो देखिए मैंने इसका पाउडर बना लिया है। इस पोहे को हम आलू में डालेंगे और हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो पोहा डालने से ये होगा कि जितना भी मॉइस्चर आलूओं में है वो पोहा अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा और आलू हमारे ड्राई हो जाएंगे। तो जितनी भी ज़रूरत हो उतना पोहा इसमें ऐड कर लें। तो इस तरह की परेशानी का सामना तो ऑलमोस्ट सभी को करना पड़ता है। तो अगर कभी आपके साथ इस तरह की परेशानी आए तो आप इस तरह से पोहे का पाउडर मिला लीजिए और पोहे का पाउडर मिलाने से आलूओं के टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता है। तो आप इस टिप को ज़रूर अपना के देखिए, यह आपके बहुत ही काम की टिप है। ये कैसी लगी ये टिप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए हम देख लेते हैं अपनी अगली टिप। अगली टिप है हमारी बिस्किट को लेकर। बरसात के मौसम में बिस्किट बहुत ही जल्दी सील जाते हैं और उनमें मॉइस्चर बहुत जल्दी आ जाता है। या हम कभी बड़ा पैकेट लेकर आते हैं और फिर वो पूरा ख़त्म नहीं होता है तो बचे हुए बिस्किट सारे ख़राब हो जाते हैं, उनमें मॉइस्चर आ जाता है। तो इनका मॉइस्चर हम किस तरह से दूर करेंगे? इसका मॉइस्चर दूर करने का एक तो तरीका ये है कि आप इनको थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर लें, लेकिन माइक्रोवेव हर किसी के पास नहीं होता है। तब हम क्या करेंगे, एक तवा लेंगे, तवा आप कोई सा भी ले सकते हैं, आप आयरन का तवा भी ले सकते हैं। और हम लेंगे एक एल्यूमिनियम की फॉइल। फॉइल को हम डबल कर लेंगे। तो देखिए इसको मैंने डबल कर लिया है। इसको अब हम तवे के ऊपर रख देंगे। इस तरह से तवे के ऊपर रख दीजिए और इसके ऊपर आप जो बिस्किट हैं वो इसके ऊपर एक एक करके रख दीजिए। इस तरह से बिस्किट सारे रख दीजिए और गैस का फ्लेम ऑन कर दीजिए। लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए आप इसी तरह से बिस्किट को रखा रहने दें। इससे क्या होगा, जितना भी मॉइस्चर बिस्किट में है वो सारा ही ड्राई हो जाएगा और बिस्किट फिर से हमारे क्रिस्पी और ताज़े हो जाएंगे।
दो मिनट के बाद हम इन्हें प्लेट में रख लेंगे और जब ये बिस्किट ठंडे हो जाएँगे, हम इन्हें एक एयर टाइट कंटेनर में रख लेंगे या आप इन्हें खा भी सकते हैं। तो इस टिप को भी आप ज़रूर अपना के देखिए। अगर आपके यहाँ भी बिस्किट रखे हैं और वो सीट गए हैं, तब आप इस टिप को अपना के देखिए। अब हम देख लेते हैं अपनी अगली टिप। हमारी अगली टिप है Omelette को लेकर। जब हम Omelette बनाते हैं, आज मैं आपके लिए एक अलग टाइप का Omelette लेकर आई हूँ, जो ज़्यादा हेल्दी भी है और बच्चों को ज़्यादा पसंद भी आता है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे दो अंडे लिए हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा टमाटर और थोड़ी सी प्याज को कट करके डाल दिया है। इसमें आप मैंने डाल दी है थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाल दिया है। और अब देखिए, ये मैंने यहाँ पर एक आलू लिया है जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है। आलू को पहले धो लीजिए, फिर ग्रेट कर लीजिए। अब इस आलू को हम अंडों में मिला लेंगे और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह कर लेने से क्या होता है, अंडा और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है, इसमें आलू भी मिक्स हो जाता है, बच्चे इसको बहुत ही शौक से खा लेते हैं। इस तरह से आप बच्चों को अंडा बना के दीजिए, बच्चे बड़े ही शौक से इसे खाते हैं। तो देखिए, मैंने सारे मिक्सचर को अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक तवा लेंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा हम इसमें बटर डाल देंगे। बटर से Omelette में टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। बटर जैसे ही मेल्ट होगा, हम इसमें डाल देंगे अंडों का मिक्सचर जो हमने बना के रखा है, उसको हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए, मैंने मिक्सचर डाल दिया है। इसको अब हम अच्छे से फैला लेंगे। इस तरह से पैन में हम इसको पूरी तरह से फैला लेंगे और अब हम इसे ढककर दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएँगे। दो मिनट हो गए हैं। अंडा नीचे से कुक हो गया है। इसे अब हम पलट देंगे और पलट कर हम इसे एक मिनट के लिए और पकाएँगे, ढक के पकाएँगे। और ये लीजिए, हमारा Omelette बनकर तैयार है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, साथ ही ये हेल्दी भी होता है। इसमें अंडा और आलू दोनों ही चीज़ें होती हैं। बच्चों को आप इस तरह से Omelette बना के दीजिए और इसको केचप के साथ खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा जायकेदार बनता है। इस तरह से आप Omelette बनाकर देखिए, बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको ये टिप्स अच्छे लगे होंगे। इनमें से आपको कोई एक भी टिप अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर आपको बहुत ही सिंपल और आसान रेसिपीज़ मिल जाएंगी। एक बार आप चैनल को विजिट ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। Thanks for watching my video.